Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है candle wax prediction on water और आज हम देखेंगे आपके पर्सन की हालात किस तरह से है एंड डेफिनेटली ये इंसान क्या चाहते हैं, क्या एक्सपेक्ट करते हैं आपसे। So of course it will be a timeless prediction, gender neutral reading, male female सभी लोगों के लिए है। तो आप इसको कभी भी देख सकते हैं, किसी भी वक्त देख सकते हैं and you can take the guidance. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, Instagram में फॉलो करें at Sudakshina one three six nine and you can also subscribe my another channel. So let's get started guys. हम ये भी देखेंगे कि उन्होंने आपसे अगर कुछ छुपाया है तो वो क्या है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स इस तरह से आते हैं कि उनके जीवन में क्या-क्या रहस्य है, ठीक है। सो आज हम देख लेते हैं। सो, आप अपने पार्टनर के ऊपर फोकस रखिए और हम देख रहे हैं। So universe spirit guides and angels please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में उनके पार्टनर्स का क्या सिचुएशन है, क्या हालात है, वो मेरे व्यूअर्स से क्या चाहते हैं बेसिकली, एंड उनकी ज़िंदगी में कोई रहस्य है तो प्लीज़ बताइए, प्लीज़ गाइड कीजिए। तुरंत जब फर्स्ट कैंडल ड्रॉप यहाँ पे मुझे दिख रहा है वो है कि इनके ना आ, जो मैं हिंट्स देना चाहती हूँ, इन्होंने कुछ ऐसी टैटू रिसेंटली बनाया है या उनके था ऑलरेडी पहले से, I don't know, but it's very sharp sharp tattoos. मतलब कोई ऐसे एनिमल का टैटू हो सकता है या कुछ ऐसे ही, maybe yes I can see some eagle tattoo और बर्ड्स टैटू और समथिंग, ठीक है। यहाँ पे मुझे seventeen number one seven one one seven double one seven दिख रहा है। हो सकता है इलेवन या सेवेंथ उनकी डेट ऑफ बर्थ हो, ठीक है। लाइफ पाथ नंबर टू हो सकता है, सेवन हो सकता है। आंखें दिख रही है आपके पर्सन की ना, मैं हिंट्स दे रही हूँ ताकि आपको पता चले, बहुत ज़्यादा पॉइंटेड है, ठीक है। So maybe they are Sagittarius, okay, maybe they are Pisces. देखते हैं ये पर्सन की हालात जो है वो किस तरह से है, सिचुएशन किस तरह से है। यूनिवर्स प्लीज़ बताइए। Thank you universe, thank you spirits, thank you guides. देखो आ, I do find they want to travel towards you yes they are coming back in your life वो आपके जीवन में वापस आना चाहते हैं। ठीक है, और बहुत ही ज़्यादा डिटरमाइंड है। मतलब जैसे उन्होंने फैसला कर लिया, जैसे उनको लगता है कि उन्होंने आपके साथ जो भी बिहेवियर किया है वो इंसानियत नहीं था। उन्होंने आपसे जो भी छुपाया है वो कोई एक हेल्दी रिलेशनशिप का साइन नहीं है। बहुत बड़े बड़े डायलॉग्स शायद ये देते आए होंगे, लेकिन अपना कमिटमेंट से जो भी उन्होंने वादा किया था आपसे वो नहीं निभाया। यू कैन बी सीन ठीक है? सो मे बी वो आप ही के ऊपर सिर्फ़ ब्लेम दिया करते थे you are responsible you are this thing you are that thing ठीक है? उषा नाम हो सकता है आपके आपके पार्टनर का। सो आई डू फाइंड कि ये इंसान आपसे क्या छुपाने की कोशिश किए हैं। वो मुझे दिख रहा है कि कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन आपसे इतना तक, इतना हद तक छुपाया है कि उन्होंने अपने आप को पूरी तरह से बैचलर दिखाया, ठीक है? उन्होंने आपको सिंगल दिखाया। उन्होंने नहीं मे बी आपके पर्सन मैरिड नहीं थे, फिर भी उन्होंने ऐसा दिखाया कि उनके ज़िंदगी में जैसे कोई भी लड़का या लड़की जैसे आया ही नहीं है you are the first one and you are the last one ठीक है? इस तरह से उन्होंने आपको फील कराया और आप बहुत ज़्यादा, ठीक है, उनको जैसे ना अपने आप को समर्पण करते गए। You had sacrificed yourself you had given yourself to this person उनके लिए तो आप कुछ भी करने के लिए तैयार थे। अभी भी हो, कुछ लोग तो अभी भी हो। इन्होंने आपसे ये भी छुपाया है कि इनका जो रिश्ता है, संबंध है, नाजायज़ रिश्ते है, वो किसी ऐसे इंसान से है जो काफ़ी उम्र में ज़्यादा है, मैच्योर ज़्यादा है और it's like friends for benefit वाला नहीं, फ़िज़िकल रिलेशनशिप फॉर बेनिफिट, एक दूसरे की जो जिस्मानी ताल्लुकात पूरा रखने का वही है और कुछ नहीं। जस्ट अ टाइम पास रिलेशनशिप, ठीक है, उस तरह से। बट इन्होंने आपसे वो छुपाया क्योंकि उनको पता है कि आप एग्रीड नहीं होंगे। यहाँ पे देखो एक पेड़ बन रहा है, वो ऊपर से इतना पेड़ का कितना सुंदर ट्रिमिंग हुआ है इसका, या ये वर्ल्ड का, ठीक है, एक इमेज बन रहा है यहाँ पे। सो, इन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया? Why did they do this? Because you had this karmic, ठीक है, कनेक्शन विद दिस पर्सन, इसलिए उन्होंने आपके साथ ऐसा किया है, ठीक है।
आप बोल सकते हैं ना, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? So all these are karmic ties and bonds जिसके वजह से वो सब होता रहता है। ठीक है, कुछ लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा बर्ताव करते हैं और कुछ लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही ख़राब बर्ताव करते हैं। क्यों है? किसी को इंसानियत दिखाया जाता है, किसी को इंसानियत नहीं दिखाया जाता है। ठीक है, किसी को फैसिलिटीज़ मिलता है, किसी को नहीं मिलता है। किसी को जीवन में बहुत समय अकेला रहना पड़ता है, कोई कभी अकेला रहा ही नहीं है। ठीक है, तो उसी तरह से ना जीवन में कार्मिक कुछ बॉन्ड्स होते हैं जिसके वजह से इस सारी चीज़ हुआ है। आपके पर्सन ऐसा भी किए हैं आपके साथ ना बोलकर कहीं और जगह पे चले गए और आपको फ़ोन नहीं किया, फिर आपने जब फ़ोन किया तो उन्होंने कहा कि मैं ऑफिस में हूँ, मैं बिज़ी हूँ, मैं मीटिंग में हूँ, मैं बारह बजे रात को भी आपने फ़ोन किया तो भी बोल रहे हैं काम पे है, ठीक है, लैपटॉप पे काम कर रहे हैं, बात करने का समय नहीं है, बाद में बात करते हैं, उसमें क्या है, सुबह सुबह बात कर लेंगे। सुबह सुबह फ़ोन कर रहे हो तो बोल रहे हैं I am just sleeping. तो अब बात करोगे तो कब करोगे? हम्म, वीकेंड्स में बात करना चाहते हो तभी भी बोलते हैं नहीं आप मुझे फ़ोन करना फिर आप मेरे साथ बात करना, इस तरह से। ओके, यहाँ पे मुझे एस ऑफ कप्स ही नज़र में आ रहा है, देखो। सो दे आर, और ये एस ऑफ कप्स काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत से आया है, आप खुद ही देखो, फोकस करना है इसके ऊपर। तो ये एक रिलेशनशिप में एक नई फेज आपके जीवन में शुरुआत होने जा रहे हैं and you should welcome it. आपको इससे वेलकम करना चाहिए और आपको इसको हंसी खुशी एक्सेप्ट करने चाहिए। अगर इन्होंने आपको खंजर मारा है पीछे से तो इनको सज़ा भी मिल गया होगा, ठीक है, जस्टिस वाज डन। यहाँ पे देखो खंजर ही दिख रहा है, यस दे हैड, ठीक है, done this type of things. तो उनके साथ भी हूबहू वैसे ही हुआ है, उनके ही फ्रेंड्स उनसे ही बहुत कुछ, ठीक है, राज रख के, ठीक है, और बहुत कुछ जैसे पैसे वैसे लेके भाग चुके हैं। उनके पार्टनर्स भी हो सकते हैं, ऐसा किए हो, बिजनेस पार्टनर्स भी हो सकता है, अकेले पड़ गए हैं, अभी किसी के साथ कुछ बात करने का इनके पास है ही नहीं कुछ। इवन उनके पेरेंट्स शायद वो किसी जगह से बहुत कुछ उधार किए थे और मॉर्गेज रखा है प्रॉपर्टी को, उनके पेरेंट्स भी खफा है उनसे। So all the things which you had faced, तो इन्होंने भी कई दूसरे एंगल से ही फेस किया हुआ है।
Now they want this connection to be stable वो स्टेबल चाहते कनेक्शन में। वो जानते हैं कि आप उनके बिना, कुछ लोगों के लिए तो अगर आप नो कांटेक्ट में हैं या कांटेक्ट में हैं, वो देख रहे हैं आप उनके बिना आराम से अपनी ज़िंदगी रह रहे हो। You are spending a very comfortable life without this person also वो जानते हैं आप काफ़ी इंडिपेंडेंट हो पहले से, आप काफ़ी स्ट्रांग हो चुके हो, आपका को डिपेंडेंसी फैक्टर नहीं है कि आप दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हो जाओ। हाँ सबको ज़रूरत होता है एक अच्छा एसोसिएशन का, एक अच्छा कंपनी का, एक फ्रेंड्स ग्रुप का माता पिता का, ठीक है कज़न्स का, लेकिन सबके किस्मत में नहीं होता है उतना ज़्यादा। सो, ये इंसान देख रहे हैं आप इंडिपेंडेंट भी अपना ज़िंदगी जी सकते हो, ठीक है। You are just like the queen of pentacles you are very bold fearless और आप अच्छा खासा you are just earning also well at the same time यहाँ पे देखो पूरी तरह से एक नाइफ ही है। एक्वेरियस जेमिनाई लीब्रा कुंभ मिथुन तुला राशि हो सकता है। यहाँ पे ये इंसान कोई बहुत बड़े शेफ हो सकते हैं या ये इंसान कोई भी कंपनी में, ठीक है, details they see the budget, ठीक है, और हम्म, कोई भी वेपन्स रिलेटेड चीज़ों में है maybe in the army military police whatever भी it is या कोई पर्टिकुलर ग्रुप से बिलोंग करते हैं maybe Sikh community they can be या क्षत्रिय कम्युनिटी से हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि पहले ज़माने में क्षत्रिय जो थे उन्हीं के पास हथियार होते थे, ठीक है, वही जो आज के क्या है, अभी सभी से ही रिक्रूट किया जाता है, ठीक है, मिलिट्री को कई ग्रुप से रिक्रूट किया जा सकता है, बट पहले ज़माने में क्षत्रियस जैसे ब्राह्मण्स पूजा करते थे तो क्षत्रियस ही हथियार उठाते थे, उसी तरह से। हम्म warrior like quality they have that's why ना वो आपको इग्नोर करते गए, उनको लगा कि इट्स नॉट मुझे जब मर्जी होगा तब मैं रिलेशनशिप बनाऊंगा या बनाऊंगी। It's like मतलब डेयर डेविल मतलब और कुछ जैसे होता है ना कि किसी को कुछ फ़र्क पड़ता है, उनको कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता था कौन उनके लिए क्या सोचता है नहीं है, ठीक है, कौन, क्योंकि उन्होंने आज तक ना इतना इमोशनल कनेक्शंस नहीं देखे हैं आज तक, सिर्फ देखा है benefits for friends for benefit देखा है। फ्रेंड्स ग्रुप भी अगर इनके थे सब बेनिफिट के लिए है, अभी भी है। बार बार काफ़ी ज़्यादा नेकलेसेस मुझे दिखाई दे रहे हैं। हम्म।
So maybe they are fond of ठीक है, या अगर ये मेल है तो एक एकदम एक हल्का सा गोल्ड चेन ये पहनते हैं, उनको अच्छा लगता है। और इनको आपको भी देखना, सजना, संवरना, आप जो सजते हो, अगर आप पोस्ट करते हैं PICTURES को, ठीक है, वो हमेशा ही आपके PICTURES के नीचे लाइक देते हैं, मे बी अननोन नेम से, ठीक है, फेक आईडी से, बट देते ज़रूर है। अगर आप इनके साथ कांटेक्ट में हैं तभी भी ये इंसान आपको एडमायर करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। ओके, ऑल राइट। हम्म, सो मुझे यहाँ पे इस तरह से पता नहीं क्यों महसूस हो रहा है कि ये इंसान जो भी है, ठीक है, they just are in too much of regret. देखो, अगर कोई किसी के साथ बुरा बर्ताव करते हैं तुरंत तो उसको मतलब रियलाइजेशन नहीं होता है, लेकिन बहुत दिन जाने के बाद ज़रूर होता है कि मैंने जो किया है वो मेरा जो इंसानियत था कि उसके खिलाफ जाके मैंने किया है, मुझे करना नहीं चाहिए था। अगर मुझे पसंद नहीं था तो मुझे बोल देना चाहिए था, मुझे किसी को भी मतलब खिलवाड़ करना किसी के साथ नहीं चाहिए था। वो ऐसे आपके साथ गेम्स खेलते खेलते ना कब आपके प्यार में पड़ गए उनको पता ही नहीं चला। कभी-कभी एक्टिंग करते करते भी एक दूसरे के करीब लोग आ जाते हैं, because all we people are emotional people, ठीक है। उसी तरह से कुछ लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है कि आपके पर्सन आपके साथ ड्रामा करते करते, फ्रॉड करते करते, एक्टिंग करते करते, लव का एक्टिंग करते करते सच्ची में आपके साथ प्यार में पड़ गए। और जब हालात ही ऐसे हो, जब नाजुक हालात हो, जब कोई अपना साथ नहीं दे रहा हो, उससे पैसा हो तो ही साथ दे रहा है, ठीक है, हो सकता है कि उनके एज भी ज़्यादा हो गया है, तो तब ही जब आप उनके साथ देते हो तब उनको रियलाइजेशन होता है कि नहीं, मैंने इसके साथ तो अच्छा नहीं किया है, ठीक है। So this people, this people are like that only. यहाँ पे मुझे दिख रहा है आपके पर्सन जो है ना कोई वीडियोग्राफी करते हैं, they are involve in some kind of videography, maybe it is their profession और it is their hobby, but करते ज़रूर है। या वीडियोस में अगर आप कोई भी रील्स या वीडियोस पोस्ट करते हैं तो उसमें वो खुद देखते हैं, और आपके लिए तो बहुत ज़्यादा बलून्स दिख रहा है यहाँ पे। So they want to feel light, they want to feel light. Balloons travel high in the sky, so they want to take this relationship to a higher level, higher level में लेके जाना चाहते हैं। हम्म, नौटंकी बहुत ज़्यादा की है ये इंसान ने। इनको अगर नहीं करना था रिलेशनशिप तो इनको पहले ही बोल देना चाहिए था जो वो नहीं कर पाए, क्योंकि वो हमेशा आपको ऑप्शंस में रखे ना, वो कैसे कर पाते फिर? अगर आप चले जाते, दूसरे लोग चले जाते तो वो किसको पकड़ते फिर? So this people are like very manipulative, very shrewd, very shrewd. उनको सबके साथ ही रहना है, उनको सबको अपने हाँ मतलब हाथ, मतलब जैसा होता है ना कि नचाना, ठीक है। I don't know who is this older women in their life. अगर ये मेल है तो इनके साथ इनका तो रिश्ता सही नहीं दिख रहा है, और वो इस तरह का जहर है रिलेशनशिप में कि उस जहर को ना, वो अभी भी जहर का असर उनके शरीर के ऊपर है, ठीक है। वो जहर अभी भी उनके शरीर से न्यूट्रलाइज नहीं हुआ है। ये औरत जो भी है इनसे बहुत ज़्यादा जैसे खून चूसना, स्क्वीज आउट एवरीथिंग। आगे जाके क्या हो सकता है देखते हैं। They can not face you now, you know what, अभी वो आपके सामने ना आने में भी शर्मा रहे हैं, कुछ ऐसे हेजिटेशन उनको लग रहा है। They are feeling like they have been defeated, जैसे उनका हार हो चुका है, ठीक है, ज़िंदगी में जैसे हार गए हैं वो, उस तरह का फीलिंग है। करना चाहते हैं, they want to build this relationship from the scratch level, zero level से शुरुआत करना चाहते हैं, but they are somehow you know what, they are confused like, ठीक है, और रिग्रेट भी है, और जैसे अपने आप को जैसे माफ़ी नहीं कर पा रहे हैं और मैंने क्या किया है, deep realisation, but they want to build the relationship. वो इस रिलेशनशिप में इस चीज़ को आगे बढ़ाना चाहते हैं और इसको कंस्ट्रक्ट भी करना चाहते हैं, ठीक है। So this is all for today's reading. Last में देख लेते हैं कुछ आपका ओरेकल कार्ड से। सो यूनिवर्स प्लीज़ बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए कुछ गाइडेंस दे दीजिए। वन।
टू थ्री ये वही कार्ड है ना? हम्म। टेम्पटेशन देखा, यहाँ पे मैंने आपको क्या कहा कि उन्होंने जो गलती किया है उसका एहसास है। क्या प्रमाण है? मैंने जो कहा है, मैं ऐसे ही बात नहीं करती हूँ हवा हवा में, ठीक है? उसके लिए मैं प्रमाण देती हूँ। क्या प्रमाण है? मैंने आपको वहाँ पे कहा था कि वो ऐसे रिलेशनशिप में है जो एक जहर है। टेम्पटेशन ऑलवेज मीन्स डेविल ठीक है? और वो उस दलदल में फंसे हैं। यहाँ पे देखो दलदल जैसा फंसे। यहाँ पे ये जो सांप है उसको डसने के लिए जैसे तैयार है। मैंने आपको ये भी कहा था, अगर आपके पर्सन मेल है तो कोई ऐसे औरत है जो उनसे स्क्वीज आउट करे, चाहे वो पैसा हो चाहे वो फिजिकल कनेक्शंस हो, और वो बहुत ज़्यादा गिल्टी भी फील कर रहे हैं इसके वजह से, और वो इस दलदल से बाहर आना चाहते हैं, ठीक है। Now to overcome it they need your help, वो आपके हेल्प चाहते हैं, ओके। प्योर इंटेंशन, वो जानते हैं कि आप उनको हमेशा ही प्यार करते आए हो और आपके अंदर जो सोल है it's very pure and very gentle, ठीक है। और आप कभी भी उनका बुरा नहीं चाहोगे और आप हमेशा ही लोगों का अच्छा ही चाहते हो। और इस वक्त ये भी दिखाई दे रहा है कि आप अपना जो मैनिफेस्टेशन है वो जारी रख रहे हो, इट्स वेरी गुड। आप जानते नहीं हो कि ये इंसान आपकी ज़िंदगी में आएंगे या नहीं, लेकिन आपको राइट पार्टनर की भी तलाश है। आप हमेशा उम्मीद से चल रहे हो, बहुत अच्छा बात है। Optimistic expectations can help change a negative situation into a positive one. अगर आप ऑप्टिमिस्टिक रहे, अगर आप इस रिलेशनशिप में, ठीक है, थोड़ा सा आप पॉजिटिविटी देखें तो भी ये रिलेशनशिप एट एनी सिचुएशन वो बदल सकता है। यहाँ पे देखो द पिजन इज कमिंग, तो एक मैसेज आपके तरफ ज़रूर आ सकता है। दूसरा है रेनबोज है, तो डिफिकल्ट सिचुएशन आपकी ज़िंदगी से ख़त्म। आपके हाथ में रोज़ है and you are wearing a very beautiful dress, pink, this one baby pink dress, बहुत ही खूबसूरत आप लगोगे उस दिन जिस दिन आप फिर से आप अपने पार्टनर के साथ मिलोगे, ठीक है। मुझे पता नहीं क्यों एहसास हुआ, maybe you will wear certain kind of pink और वाइट ड्रेस और something like that and you look beautiful. So this is all about today's reading, guys. I hope you like it, and if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot and take care of yourself. Thank you.